Students of CBSE board class tenth and class twelfth, कैसे हैं आप सब बच्चों? अभी मैं बात कर रही हूँ पासिंग ईयर, यानी कि अभी जो बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है 23 वाले बच्चे, 22, 23 वाले बच्चे, जिन बच्चों के एग्ज़ाम अब हो चुके हैं, Result is awaited. कुछ कन्फ्यूज़न है रिगार्डिंग द Result, उसको लेकर मैंने वीडियो बनाई है। आप सबके बहुत सारे कमेंट्स थे अबाउट द Result date कि क्या मैम सचमुच अप्रैल लास्ट को Result आ जाएगा, मई के फर्स्ट वीक में आएगा या सेकेंड वीक में आएगा। तो कुछ चीज़ें हैं जो हम क्लियर करने की अभी कोशिश करते हैं विथ लॉजिक। देखो, आप सभी जानते हो कि सीबीएसई ने ये जो न्यूज़ क्रिएट हुआ है या बज़ क्रिएट हुआ है अप्रैल लास्ट वाला, वो इसलिए क्रिएट हुआ है ना क्योंकि सीबीएसई ने लास्ट ईयर यानी कि जो आप लोगों का सेशन था उस टाइम में करिकुलम रिलीज़ करने में, सिलेबस रिलीज़ करने में बहुत टाइम लिया था, करेक्ट। लेकिन इस बार आपके एग्ज़ाम ख़त्म भी नहीं हुए कि करिकुलम, सिलेबस सब कुछ रिलीज़ हो गया। तो सीबीएसई की स्पीड को देख करके Copy Checking process is also very fast. जो टॉप जैसे मेन सब्जेक्ट्स होते हैं उसके लिए स्पेशलिस्ट टीचर्स हायर कर लिए गए हैं कि वो बहुत क्विक मोड में कॉपी को चेक करें, लेकिन एरर फ्री मोड में। तो इन सब चीज़ों को देखकर कयास लगाए जा रहे हैं आजकल कि अप्रैल लास्ट में हो सकता है Result मिले। बट आप ये बात जानते हो कि 35 लाख से ज़्यादा बच्चे अपीयर हुए हैं, तो 45 डेज़ तो मिनिमम लगता है किसी Result को बनने में, क्योंकि देखो it's a very lengthy process, जिसमें क्या आपको बताया था मैंने कल कि 4 स्टेप में Copy Checking ही आपकी होती है। एक एग्जामिनर चेक करेगा, फिर दूसरा चेक करेगा, कोऑर्डिनेटर चेक करेगा, फिर रिटोटलिंग करते हैं, मतलब हर स्टेप पे एरर फ्री करने की कोशिश की जाती है, ठीक है। इसके अलावा एक और इशू है कि जो स्कूल्स है ना, उन्होंने अभी तक जो इंटरनल MARKS होते हैं, प्रैक्टिकल के MARKS, वो लास्ट ईयर भी जमा नहीं किए थे टाइम पे, अभी भी नहीं किए हैं। तो ये स्कूल्स जितनी डिले करेंगे उस हिसाब से Result ऑलमोस्ट डिले होगा। तो देखो अप्रैल लास्ट में अब ऐसा ही कोई मैजिक हो जाए तो ही Result आएगा, अदरवाइज इसके चांसेस बहुत नेग्लिजिबल हैं। मई के फर्स्ट वीक में भी चांसेस कम बनते हैं, मई के second week and after that, ठीक है, चांसेस ज़्यादा हैं। सीबीएसई के तरफ से कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आई है, ना ही आएगी, क्योंकि कभी ऐसे सीबीएसई बार-बार अपडेट्स देती नहीं है कि Result वो कब रिलीज़ करेगी। Result आने से एक दो दिन पहले आपको पता लगता है। तो ये मीडिया रिपोर्ट्स, कभी-कभी मीडिया रिपोर्ट सही भी होती है, कभी-कभी गलत भी होती है। तो मैक्सिमम चांस तो ये है अप्रैल लास्ट वाला तो गलत है, मई से स्टार्ट होगा Result के लिए एनालिसिस करना। अब देखें, देखो आपको MARKS मिल रहे हैं बम्पर, ठीक है, लिबरल मार्किंग बहुत ही अच्छे तरीके से हो रही है, बहुत ज़्यादा लीनियंट चेकिंग हो रही है, जितना होता था आज तक उससे भी ज़्यादा इस सेशन में हो रही है, ठीक है। और ट्रेंड जो हमेशा रहा है Result फॉर्मेशन को, वो ट्वेल्थ का ही पहले रहा है।
तो इस बार भी अब देखो ना, फिफ्थ अप्रैल को एग्ज़ाम आपका ख़त्म ही हुआ है, तो फोर्टी फाइव डेज़ अगर उसमें ऐड ऑन करो तो कहाँ पहुँचते हैं हम, मई के सेकेंड वीक में कम से कम। तो इस लिहाज से भी ये जो आपका कन्फ्यूज़न है, आप ये मान के चलो कि सेकेंड वीक से पहले Result नहीं आएगा, ठीक है। बेशक कॉपी बहुत फास्ट फॉरवर्ड मोड में हो रही है, क्योंकि जो आपकी मार्कशीट आएगी ना, देखो मैनुअली ही ये सब चीज़ें डेटा डाली जाती हैं, उसमें आपका स्कोर होगा, ग्रेडिंग भी इस बार इंट्रोड्यूस है और काफ़ी अलग अलग चीज़ें भी इस बार उसमें आएंगी, ठीक है। और Copy Checking के लिए सर्कुलर बनाया गया था, स्कूल्स को भेजा गया था सीबीएसई की तरफ से कि एरर प्रूफ Copy Checking हो। Copy Checking का स्टेप जो ऑफिशियल सर्कुलर सीबीएसई ने दिया था टू द प्रिंसिपल्स कि जो पांच मेन सब्जेक्ट है ना, उसमें सिर्फ पर डे बीस कॉपी ही टीचर चेक करेंगे। क्योंकि मार्क देखो, जैसे मान लो किसी के एग्जाम में नंबर कम आ गए, तो जब Result आता है ना उसके बाद रीटोटलिंग, रीचेकिंग के ऑप्शंस मिलते हैं आपको। लेकिन वहाँ पर क्या होता है ना, पैसे भी लगते हैं, और पैसे के साथ साथ कभी कभी क्या होता है, रीटोटलिंग में आपके नंबर बढ़ने के बजाय घट भी जाते हैं। तो अगर बच्चों के MARKS अगर सफिशिएंट होते हैं तो वो रीचेकिंग में नहीं जाते हैं, पैसों की वजह से भी, और ये फिर टेंशन हो जाती है अगर ये घट ही गया तो क्या होगा। तो सीबीएसई भी देखो चार्जेस लेती है, बट वो ये जानबूझ के it is not a kind of business for them कि हर बच्चा Copy Checking के लिए आए और परेशान हो। तो they want कि एरर प्रूव हुआ कि आप अपने नंबर से संतुष्ट हो जाएं कि हाँ मैंने जितना लिखा था उससे थोड़े ज़्यादा ही मिले हैं, कम नहीं मिले हैं। तो Copy Checking टीचर जो है वो जितना आराम से करेंगे, यानी कि अगर बीस कॉपी पर डे चेक करेंगे जो मेन फाइव सब्जेक्ट्स के हैं, तो उनके लिए आफियत होगी और वो ढंग से कर पाएंगे। और जो सेकेंडरी सब्जेक्ट्स हैं उसमें twenty five copies per day वो ले रहे हैं। पर कि हर स्टूडेंट्स के लिए कोई सब्जेक्ट ये नहीं होता कि प्राइमरी और सेकेंडरी, हाँ, लेकिन मेन जो फाइव सब्जेक्ट्स होते हैं उनकी चेकिंग पे बहुत प्रिसाइजली ध्यान दिया जाता है, ठीक है। आपकी एरर फ्री असेसमेंट हो, इसके लिए ऐसा होता है। और मार्किंग स्कीम जो है, टीचर्स को, हर टीचर को मार्किंग स्कीम दी जाती है, क्वेश्चन के आंसर्स भी दिए जाते हैं। मार्किंग स्कीम इस बार ऐसी भी है कि रट्टा रटाया आंसर ना लिख के अगर आपने लॉजिकली कुछ कॉन्सेप्चुअल आंसर लिखा है तो you will be awarded more marks. Strong evaluation process है इस बार और बहुत अच्छी मार्किंग स्कीम है। मार्किंग स्कीम इतनी अच्छी इस बार है कि अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है कि पासिंग परसेंटेज टेंथ का तो हमेशा से आप जानते हो कि सुपर्ब आता है, क्योंकि आप जानते हो thirty three percent passing criteria दोनों का है, टेंथ और ट्वेल्थ का, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है लास्ट ईयर से, तो काफ़ी डिफरेंट है क्योंकि last year there was a change, दो एग्जाम हो गए थे टर्म वन और टर्म टू, तो वहाँ वेटेज इशू हो गया था। लेकिन इस बार जो है थर्टी थ्री परसेंट टेंथ को भी चाहिए, ट्वेल्थ को भी। टेंथ वालों को क्या होता है ना, थ्योरी प्रैक्टिकल मिला के तैंतीस लाने होते हैं और उनका Copy Checking भी more liberal rather than twelfth होता है, तो हर केस में वो ज़्यादा लिबर्टी पाते हैं और उसमें इस वजह से पासिंग परसेंटेज बहुत ज़्यादा होती है। अगर हम ट्वेल्थ की बात करें तो वहाँ पासिंग परसेंटेज थोड़ी सी कम जाती है, क्योंकि ट्वेल्थ के बच्चों को थ्योरी में भी पास होना होता है थर्टी थ्री ला के और प्रैक्टिकल में भी। तो इंडिविजुअली जब थ्योरी में थर्टी थ्री लाना होता है तो प्रेशर बिल्ड हो जाता है बच्चों के ऊपर, और ट्वेल्थ का सिलेबस भी थोड़ा सा ज़्यादा है।
With respect to class tenth. तो इस वजह से रिवीजन वगैरह का भी प्रॉब्लम हो जाता है ट्वेल्थ के बच्चों को। बट 95 प्लस परसेंटेज तो क्लास टेंथ का भी जाएगा और क्लास ट्वेल्थ का 92 93 के आसपास में पासिंग परसेंटेज रहने के चांसेस हैं, which is a good percentage. और आप अगर ग्राफ देखें Result का तो हर साल वो अप ही हो रहा है। तो आप सब डरिए मत, घबराइए मत। बहुत से बच्चों के बहुत सारे सवाल होते हैं। एक और वीडियो मैं अभी बना रही हूँ जो जिसमें आपके जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस होते हैं, तो हर दिन मैं आंसर आपको कर नहीं पाती हूँ, तो अपने ही इस सेशन में हम क्या करते हैं, कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं जिससे आपका डाउट क्लियर हो। बहुत से बच्चों के ऐसे डाउट्स होते हैं कि मैंने कोड नहीं लिखा, तो मैंने ये नहीं लिखा, ये सब आपका वहम है, आपने लिखा होगा, क्योंकि देयर इज़ एन इन्विजिलेटर जो आपके अलावा ये सारी चीज़ें चेक करके सिग्नेचर करता है। तो you don't have to bother. Wish you all the very best. बहुत अच्छा Result होगा, डोंट वरी। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिए, लाइक शेयर भी करिए।